सभी को नमस्कार। आज बात करेंगे लो रीच और हाई रीच पैंटोग्राफ में क्या अंतर है। देखिए, भारतीय रेलवे के अंदर जो पेंटोग्राफ उपयोग में लाए जा रहे हैं वो दो टाइप के पेंटोग्राफ उपयोग में लाए जा रहे हैं। एक लो रीच पैंटोग्राफ है और दूसरा जो पेंटोग्राफ है हमारे पास वो हाई रीच है। तो लो रीच पेंटोग्राफ जो भारतीय रेलवे जो उपयोग में ले रही है उसमें कौन-कौन से टाइप के पेंटोग्राफ हैं। पहला जो पेंटोग्राफ है हमारा ए एम बारह, जो लो स्पीड पेंटोग्राफ है, अधिकतर मालगाड़ी के लोकों में इसका प्रयोग किया जा रहा है। A M ninety two, I R zero three H और W B L eighty five H S मतलब हाई स्पीड। ये जो तीनों पेंटोग्राफ देख रहे हैं ये आपको पैसेंजर लोकों में देखने को मिलते हैं और ये हाई स्पीड पेंटोग्राफ होते हैं। ए एम नाइन्टी टू भी और I R zero three H और W B L eighty five H S, ये तीनों जो पेंटोग्राफ है हाई स्पीड पेंटोग्राफ है। जबकि हमारे पास जो हाई रीच पेंटोग्राफ है, हाई रीच पेंटोग्राफ भी हम दो तरह के यूज ले रहे हैं, एक W B L eighty five H R और दूसरा पेंटोग्राफ है हमारे पास एल एक्स छत्तीस सौ फेवले का। तो ये दो पेंटोग्राफ हम हाई रीच ओ एच ई के अंदर अभी यूज में ले रहे हैं। अब इनकी पहचान किस तरह से हमको करना है और इन दोनों पेंटोग्राफ लो रीच और हाई रीच पेंटोग्राफ में क्या अंतर है, तो देखिए लो रीच पेंटोग्राफ साइज में छोटा होता है और जो हमारे पास हाई रीच पेंटोग्राफ है ये साइज में बड़ा होता है। ये हमारे पास हाई रीच पेंटोग्राफ है, इसकी साइज थोड़ी सी बड़ी होगी और जो लो रीच पेंटोग्राफ है उसकी साइज छोटी होती है। लो रीच पेंटोग्राफ में लोको की छत पर सर्वो मोटर इस तरह से आपको लगी हुई मिलेगी, जबकि हमारा जो हाई रीच पेंटोग्राफ है इसमें लोको की छत पर, यानी कि जो पेंटोग्राफ हमारा बेस फ्रेम पर रखा रहता है लोको की छत पर, वहाँ पर इसमें हाई रीच पेंटोग्राफ में आपको न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स मिलता है। हाई रीच पेंटोग्राफ में आपको सर्वो मोटर नहीं मिलती है।
तो यहाँ पर देख रहे हैं ये हमारा लो रीच पैंटोग्राफ है ए एम बारह। तो इस पेंटोग्राफ के अंदर जब आप देख रहे हैं तो इसमें लोको की छत पर आपको सर्वो मोटर नज़र आ रही होगी। तो इसकी पहचान हम यहाँ से भी कर सकते हैं कि जो हमारा हाई रिच पेंटोग्राफ है उसमें सर्वो मोटर नहीं मिलती है, जबकि लो रीच पेंटोग्राफ में सर्वो मोटर मिलती है। लेकिन हमारे पास जो लो रीच पेंटोग्राफ है उसमें जो W B L eighty five high speed panto है उसमें भी सर्वो मोटर नहीं मिलती है। तो W B L high speed जो लो रीच पेंटोग्राफ है उसका हम अलग से ही बात करेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये देखिए लो रीच पेंटोग्राफ जब रेज अवस्था में है या लोअर अवस्था में रहेगा तो यहाँ पर हम सर्वो मोटर देखते हैं लोको की छत पर, तो ये सर्वो मोटर हमारे को नज़र आती है। जबकि हाई रिच पेंटोग्राफ जो W B L eighty five H R है उसके अंदर हमारे को लोको की छत पर इस तरह से न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स नज़र आता है। ये हमारा हाई रिच पेंटोग्राफ रेज अवस्था में है, इसमें यहाँ पर आपको न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स नज़र आ रहा है। हमारा ये भी हाई रिच पेंटोग्राफ है एल एक्स छत्तीस सौ फेवले का, इसमें आपको लोको की छत पर न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स नज़र नहीं आता है। यानी कि हमारे हाई रिच पेंटोग्राफ में लोको की छत पर सर्वो मोटर नहीं होती है। हमने देखा था कि लो रीच पेंटोग्राफ में ये सर्वो मोटर नज़र आ रही है, जबकि हमारा W B L eighty five H R pantograph में न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स लोको की छत पर आपने देखा था। लेकिन जो हमारा एल एक्स छत्तीस सौ पेंटोग्राफ है इसमें न्यूमेटिक कंट्रोल यूनिट लोको के अंदर थ्री फेज होगा तो मशीन रूम के अंदर, और हमारा कन्वेंशनल लोको है तो केब वन और केब दो के पीछे इसका न्यूमेटिक कंट्रोल यूनिट आपको नज़र आता है इस तरह से। यानी कि इसका न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स लोको की छत पर नहीं मिलता है फेवले का। तो इस तरह से जब आप कन्वेंशनल लोको में अंदर जाओगे लोको के अंदर तो केब वन और केब दो के पीछे आपको इस तरह से ये वाला न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स लगा हुआ मिलेगा। यानी कि लोको की छत पर जो न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स आप देखते हैं वो नहीं मिलेगा। लो रीच पेंटोग्राफ में जब आप देखते हैं तो ये जो पेंटो के हॉर्न देख रहे हैं, ये पेंटो के हॉर्न एक ही होता है, ये जो यहाँ देख रहे हैं। कौन सा पेंटो को छोड़ के W B L H S pantograph के अलावा जो हमारा W B L eighty five H S high speed pantograph है, इसकी हम अलग से ही बात करेंगे इसके पेंटो के बारे में। उसमें दो पेंटो हॉर्न होता है तो उसका अलग से हम वीडियो बनाएंगे। तो यहाँ पर जब आप देख रहे हैं कि लो रीच पेंटोग्राफ में ये जो कार्बन स्ट्रिप देख रहे हैं, यहाँ से जब आप आगे देखोगे तो ये पेंटो कि जो हॉर्न नज़र आ रहे हैं ये आपको एक ही नज़र आएगा यहाँ पर इस तरह से, ये इधर भी, जबकि हमारा हाई रीच जो पेंटोग्राफ है इसमें दो हॉर्न आपको नज़र आते हैं। ये हमारी कार्बन स्ट्रिप है, यहाँ से जब आप देख रहे हैं तो इस तरह से ये दो दो हॉर्न आपको दोनों साइड पे नज़र आ रहे हैं, जबकि लो रीच पेंटोग्राफ के अंदर हमारा जो पेंटो हॉर्न है वो एक ही नज़र आता है। लो रीच पेंटोग्राफ को रेज और लोअर करने के लिए रेजिंग स्प्रिंग और लोअर स्प्रिंग इस तरह से लगी हुई होती है, जबकि हमारा जो हाई रीच पेंटोग्राफ है इसको रेज और लोअर करने के लिए इसमें हमने एयर वेलो लगा रखा है, जो यहाँ आप देख रहे हैं इस तरह से। इस एयर वेलो के अंदर जब हवा जाती है तो हमारा पेंटो रेज होता है। जब इस एयर वेलो की हवा हम निकाल देते हैं तो हमारा पेंटोग्राफ लोअर हो जाता है। तो यहाँ पर आप जब लो रिच पेंटोग्राफ को देखते हैं तो एक तो लोको की छत पर सरो मोटर नज़र आती है जो यहाँ आप देख रहे हैं। दूसरा यहाँ पर ये रेजिंग स्प्रिंग भी आपको नज़र आती है। हमारे हाई रिच पेंटोग्राफ में लोको की छत पर सरो मोटर और ये जो रेजिंग और लोअरिंग स्प्रिंग जो देख रहे हैं ये नज़र नहीं आती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं हमारा W B L eighty five H R panto है, इसमें आपको रेजिंग स्प्रिंग नज़र नहीं आ रही होगी, सरो मोटर भी नज़र नहीं आ रही है। ये हमारा हाई रिच पेंटोग्राफ है, इसमें यहाँ पर न्यूमेटिक कंट्रोल बॉक्स आपको नज़र आ रहा होगा। ये हमारा फेवले का एल एक्स छत्तीस सौ पेंटोग्राफ है, इसमें भी आपको कहीं पर भी स्प्रिंग नज़र नहीं आ रही होगी लोको की छत पर, और ना ही सरो मोटर नज़र आ रही है। लो रिच पेंटोग्राफ में कार्बन स्ट्रिप के नीचे सील्ड कॉपर की ट्यूब नहीं लगी होती है। यहाँ पर ये जो लो रिच पेंटोग्राफ है इसके जो कार्बन स्ट्रिप है इसके नीचे सील्ड कॉपर ट्यूब आपको लगी हुई नहीं मिलेगी, जबकि हमारा हाई रिच पेंटोग्राफ में कार्बन स्ट्रिप के नीचे सील्ड कॉपर की ट्यूब लगी होती है जो फ्लेक्सिबल रबर पाइप से जुड़ी होती है। यानी कि हमारे ये जो हाई रिच पेंटोग्राफ है इसके अंदर आपको एक कॉपर की ट्यूब होती है वो इसके अंदर लगी होती है, जबकि हमारे लो रिच पेंटोग्राफ में नहीं होती है।
लो रीच पैंटोग्राफ में एडीडी यानी कि ऑटो ड्रॉप डिवाइस नहीं लगी होती है। लो रीच पैंटोग्राफ में कार्बन स्ट्रिप डैमेज होने पर पेंटोग्राफ लोअर नहीं होता है, जबकि हमारे पास जो हाई रीच पेंटोग्राफ है उसमें एडीडी ऑटो ड्रॉप डिवाइस लगी होती है। एडीडी डिवाइस एक न्यूमेटिक मॉनिटरिंग उपकरण है जो पेंटोग्राफ को क्षतिग्रस्त होने से बचाता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो हाई रीच पेंटोग्राफ है उसके अंदर एडीडी ऑटो ड्रॉप डिवाइस हमने लगा रखी है। जो हमारी कार्बन स्ट्रिप के अंदर हमने अभी आपको बताया था कि इसके अंदर कॉपर ट्यूब होती है जिसमें प्रेशर होता है। जब ये कार्बन स्ट्रिप टूट जाती है या 26 mm से ज़्यादा घिस जाती है तो एडीडी जो ऑटो ड्रॉप डिवाइस है इसके द्वारा हमारा पेंटोग्राफ लोअर हो जाता है, जिससे पेंटोग्राफ क्षतिग्रस्त होने से और साथ में ओएचई भी क्षतिग्रस्त होने से बच जाती है। जबकि ऐसी सुविधा हमारे पास लो रीच पेंटोग्राफ में नहीं है। लो रीच पेंटोग्राफ में ORD over reach detector safety device नहीं लगी होती है। Low reach pantograph unwide section में जाने पर पेंटोग्राफ हमारा टूट जाता है, जबकि हाई रीच पेंटोग्राफ में safety device ORD over reach detector लगी होने के कारण जब हमारा पेंटोग्राफ अनवाइड सेक्शन यानी कि बिना ओएचई सेक्शन में 3.7 यानी कि 3500 mm मीटर या जो साइड के द्वारा लिमिट इसकी सेट की गई है पेंटोग्राफ की, उससे ज़्यादा पेंटोग्राफ हमारा रेज होता है यानी कि उससे ज़्यादा ऊपर जाता है, तो हमारा यहाँ पर सेफ्टी डिवाइस ORD operate होके और पेंटोग्राफ को लोअर कर देती है, जिससे हमारा पेंटोग्राफ टूटता नहीं है। लो रीच पेंटोग्राफ में एडीडी यानी कि ऑटो ड्रॉप डिवाइस नहीं लगी होती है, इसलिए एयर के लिए लोअर फ्रेम से लेकर अपर फ्रेम तक फ्लेक्सिबल रबर पाइपलाइन नहीं होती है। जबकि हमारे पास जो हाई रीच पेंटोग्राफ है तो हाई रीच पेंटोग्राफ के अंदर हमने एक safety device ADD auto drop device लगाई है। अब ऑटो ड्रॉप डिवाइस लगी होने के कारण लोअर फ्रेम से लेके अपर फ्रेम तक एक फ्लेक्सिबल रबर पाइपलाइन हमने लगाई है। तो ये हमारा जो पेंटोग्राफ देख रहे हैं हाई रीच पेंटोग्राफ, तो इसमें हमारा एडीडी ऑटो ड्रॉप डिवाइस लगी होने के कारण यहाँ पर हमने इस तरह से एक फ्लेक्सिबल रबड़ पाइप ये पतला सा लगा रखा है, जो लोअर फ्रेम से लेके अपर फ्रेम तक यानी कि कार्बन स्ट्रिप तक ये प्रेशर पाइपलाइन आपको नज़र आती है। जो ये प्रेशर पाइपलाइन है ये केवल हाई रीच पेंटोग्राफ में ही आपको नज़र आती है, लो रीच पेंटोग्राफ में नज़र नहीं आएगी। लो रीच पेंटोग्राफ को स्पीड के अनुसार हम दो भागों में बांटते हैं। ए एम बारह लो स्पीड ये मालगाड़ी के लोकों में प्रयोग किया जाता है। ए एम नाइन्टी टू और I R zero three ये हाई स्पीड पेंटो है, जो हमारी सवारी गाड़ी के जो लोको है, पैसेंजर लोको, उसमें यूज होता है। एक पैसेंजर लोको में लो रीच में एक W B L eighty five high speed panto है, ये भी लो रीच पेंटोग्राफ है। हाई रीच पेंटोग्राफ भी दो मेक के उपयोग में हम लेते हैं, एक W B L eighty five H R high speed, यानी कि हमारे पास जो हाई रीच पेंटोग्राफ है, चाहे वो W B L eighty five H R हो या एल एक्स छत्तीस सौ फेवले के, ये दोनों पेंटोग्राफ हमारे पास हाई स्पीड पेंटोग्राफ है। हाई रीच हाई रीच के साथ में हाई स्पीड पेंटोग्राफ है। जबकि हमारे पास जो लो रीच पेंटोग्राफ है ये W B L eighty five, ये लो रीच पेंटोग्राफ है, लेकिन संघ कंपनी के द्वारा ही ये बनाया गया पेंटोग्राफ है। लेकिन ये हाई स्पीड पेंटो है, लेकिन हाई स्पीड के साथ हाई रीच पेंटो नहीं है। पेंटोग्राफ जो हमारा लो रीच है इसका रेजिंग समय छः से दस सेकंड होता है, जबकि हमारा जो हाई रीच पेंटोग्राफ है इसका जो रेजिंग समय है वो छः सेकंड से पंद्रह सेकंड तक होता है। पेंटोग्राफ जो हमारा लो रीच है इसका लोअरिंग समय यानी कि नीचे आने का जो समय है दस सेकंड या दस सेकंड से कम का होता है, जबकि हाई रीच पेंटोग्राफ का जो लोअरिंग समय है यानी कि नीचे आने का समय है वो छः सेकंड से पंद्रह सेकंड तक का होता है। तो इस तरह से ये हमारे जो लो रीच और हाई रीच पेंटोग्राफ है उसमें किस तरह से आपको पहचान करना है और लो रीच और हाई रीच पेंटोग्राफ में क्या अंतर है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे हाई रीच पेंटोग्राफ और जो लो रीच पेंटोग्राफ है, high speed pantograph W B L eighty five, उसमें क्या अंतर है। तो सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट अवश्य कीजिए।